कि आपके तीन करोड़ लोगों से पूछेंगे कि आप बताओ कि पंजाब का सीएम चेहरा कौन होना चाहिए तो पिछले हफते हम लोगों ने एक फोन नमबर जारी किया और हमने का आप कॉलिंग कर सकते हो आप WhatsApp मेसिज भेज सकते हो आप SMS भेज सकते हो तो हमारे पास 21,69,437 में रिस्पॉंस आए लगबग 21,69,437 लोगों ने अपने रिस्पॉंस दिये तो एक चीज तो सारे सर्वे भी ये दिखा रहे हैं और महौल भी ये बता रहा है कि आम आदमी पार्टी की सरकार बनने जा रही है तो जो CM चहरा अब ऐलान होगा वो एक तरह से पंजाब का अगला CM बनने जा रहा है तो पंजाब के लोगों ने अपना अगला CM किसे चुनाए ये जो 21,69,000 वोट आए जो लोगों ने अपने रिस्पॉंस दिये उसमें कई लोगों ने मेरा नाम डाल दिया मैंने शुरू में क्या दिया था भी मेरे इसमें नहीं हूँ तो उन वोट्स को हमने invalid declare कर दिया जिसने से कावी अरविंद केजरिवाल उसको हमने साइड कर दिया उन सारे वोट्स जो बचे उसमें 93.3% लोगों ने सरदार भगवंतमान का नाम लिया मैं अपनी बात पूरी दो मिनट बस दो मिनट 93.3% लोगों ने सरदार भगवंतमान का नाम लिया दूसरे नंबर पे नवजोद सिंग सिद्धू थे उनको 3.6% वोट मिले तो आज आम आदमी पार्टी के तरफ से पंजाब के अगले सीम और आम आदमी पार्टी का सीम चहरा औप चारिक रूप से सरदार भगवंतमान को डिकलेर करते हुए झाल आम आदमी पार्टी के अगले तरफ से सीम चार्टी के अगले हैं